ट्वंडिगर की उनिवरस्टी के गल्स होस्टल में लड़कियों के वीडियो लीक होने के मामले में चौथे आरोपी के एंट्री हो चुकी है साथ दिनों तक पुलिस रिमान में भेजे गए तीनों आरोपियों चात्रा उसका बॉइफ्रेंड सनी महता और उसका दोस्त रंकज्वर्मा से शुरुवाती पूश्टाज में कई तत्य हात लगे हैं चात्रा की मुबाइल से एक दर्जन से जादा वीडियो रिकवर कर लिये हैं हाला कि पुलिस की माने तो रिकवर किये गए सभी वीडियो उसके अपने हैं पुलिस ने WhatsApp चैट transcription भी हासिल किया है जुसके मुताबिक आरोपी चात्रा किसी मोहित से चैट कर रही थी वो चात्रा को वीडियो और फोटोस डिलीट करने को कह रहा है और इस पर आरोपी चात्रा कहती है आज मरवा ही दिया था क्योंकि एक चात्रा ने उसे एक नहाती हुई चात्रा की फोटो लेते हुए देख लिया था तो देखे एक के बाद एक नए खुलासे इस मामने में सामने निकल कर आ रहे हैं मोबाइल से बारा वीडियो मिले है किस के फोन के है ये चात्रा की या फिर उसके बॉइफिन के या जो अन्य तीसरा आरूपी था जो जिसको रासत मिलिया गया था पूछता है क्यों उसके अब देखे चौथे दोस्त की भी इसमें व्यक्ति की भी एंट्री हो चुकी है ओपी शर्मा हमारी समदाता इसी खाबर पर हमारे साथ जुड़ चुकी हैं ओपी देखिए एक के बाद एक नए खुलासे किये जा रहे हैं पूलिस की तरफ से अब देखिए इसमें चौथे इंसान की भी एंट्री हो चुकी है कहा जा रहा है क्या जानकारी कौन है ये चौ को बताने के कि अब तक दो लोगों के जिनमें एक तनी महता और रंजन वर्मा ही जो है आरोपी बताए गए लेकिन अब इस तीसरे वेक्षिक पहस किया गया और इसका नाम जो है जो है जो तक नाम मौहित बताय जा रहा है तो जो पुलिस फिलाल जो फॉरंसी जांसे जो त कि अब तक जो तीन आरोपी बताय जा रहे थे अब तो देखे बड़ा डेट इससे पहले तीन और अब जो तरह से हमारे समवधाता ओपी हमी जानकारी दे रहे हैं अब एक और नए व्यक्ति की एंट्री हो चुकी है कौन है ये और इन तमाम चीजों को लेकर देखिए अब कि अगे जांच परटाल की जाएगी हालाकि ओपी उससे पहले आप जानकारी सामने निकलकर आए थी कि 12 वीजियो जब फोन खंगाला गया तो 12 वीजियो सामने निकलकर आए क्या इसको लेकर कोई जानकारी कि किसके फोन से बरामद हुए हैं किसके फोन से मिले हैं चात्रा की उसके बॉइफ्रेंट के या फिर जो तीसरा था जो उनका दोस्त था उसके मुबाइल से यह मिले हैं कि अधिए धिलाल ये कि अधार विडियो की रिकावरी की बात सामने आ रही है लेकिन अब देखने वाली बात बारा वीडियो मुखे शोर्ट के आए हैं मगत क्या आरोपी लड़की के मुबाइल से मिले हैं क्या और उसके बाद क्या वारा वीडियो जिन दो आरोपी ओंको रंजन और जो सनी मैता थे उनको जो वेजा गया कि बिट्वारा के या इसके बारा की बोलने को त्यार बिलकुत तो देखिए जैसे जैसे इस मामले में तक्तीश बढ़ती जा रही है पूर्टार की जा रही है घानवीन की जा रही है नए-एना चीज़े सामने निकल कर आ रही है और एक और शीजब चुद्व हैं अब ओपी अगर बात की जायस चौतिश रक्सकी जिसकी बारे में अभी जानकारी सामने निकल कर आई है इसको लेकर कोई और जानकारी मिल पाई है कहां का है जो ये वक्ती है कहां रहता है जो चात्रा थी वो कब से इससे बात कर रही थी कॉन्टैक्ट में थी कितने समय से ये लोग दोस्ते इसको लेकर कोई जानकारी मिल पाई है जो पीस्तोता आरोपी मोहित है इसको लेकर जादा नहीं पता है कि वो कहां से आया था और क्या करता था लेकिन पुलिस ने जो है इनके घरों में जब इनको गरेफ़तार जाए इनको गरों से मोबाईल के अलावा इनके लैप्टोप्स वगरा भी जो वरामस्तिया और इनके आयरिस के बात की हिस्तों मुंभाई गुजरात में भी लगातार बातने करने की जो लगातार मतलब पॉल्स की बी बात वात पामने आरी तो पही ना कहीं यह मतलब बड़े मैस्तव से की बड़े गिरोव की करप जो है वो कही ना कहीं इशारा कर रहा है कि क्या दर्शी और लगातार ये कोशिश की जत्ती भी इंफरमेशन बहार निकल कर आती है बहुत बहुत शुक्रें तमाम जानकारी के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए